दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप Amazon pay ICICI bank card apply करते हो तो काफ़ी लोगों को इनकम प्रूफ की डिमांड की जाती है। तो आज हम आपको पूरा एकदम Live प्रोसेस बताएंगे कि क्या आपको अपलोड करना पड़ेगा अगर आपसे इनकम प्रूफ सैलरी स्लिप की डिमांड की जा रही है, उसके स्थान पे क्या आप अपलोड कर सकते हैं। तो आज हम डिटेल्स में सब कुछ आपको अपने मोबाइल से बताएंगे। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। चलिए आपको हम ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। हम आपको स्क्रीनशॉट के माध्यम से पूरा एकदम समझाने की कोशिश करेंगे और आप समझ भी जाएंगे। तो जब भी आप एप्लीकेशन को प्रोसेस करोगे तो यहाँ पे बैंक सबके प्रोफाइल हिस्ट्री के बिहाफ पे, जैसे कि आपका अगर प्रोफाइल हिस्ट्री अच्छा है, अगर बैंक को सही लगा तो आपको इनकम प्रूफ अपलोड करने का ऑप्शन आएगा नहीं, डायरेक्टली आपका केवाईसी वेरिफिकेशन का ऑप्शन आएगा और केवाईसी वेरिफिकेशन वीडियो कॉल के बाद आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। फिर आपका अप्रूवल के लिए बैंक डिसाइड करेगा। अगर आपकी प्रोफाइल हिस्ट्री अगर बैंक को कुछ भी ऐसा लगता है, कोई ऐसी उसमें प्रॉब्लम आती है, तो बैंक जो है इस बिहाफ पे जो आपका डिटेल्स है उसमें आपको मांग सकता है सैलरी स्लिप और इनकम प्रूफ। तो यहाँ पे इनकम प्रूफ के लिए आप जैसे ही क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आप जैसे ही अपलोड करना चाहोगे तो यहाँ आपसे जो है यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप जो है इनकम प्रूफ में लेटेस्ट वन मंथ का सैलरी स्लिप आपका जो है कम से ना कम 40 दिवस तक का आपका ओल्ड होना जरूरी है। और यहाँ पे आपको जो है अपना करंट जैसे कि थ्री मंथ का Bank Statement इसमें आपका सैलरी जो है क्रेडिट शो करे, ये आपको अपलोड करना है। बट अगर आपके पास सैलरी स्लिप नहीं है तो आप क्या करोगे? सो यहाँ पे आपको बताया गया है अगर आपके अकाउंट में सैलरी क्रेडिट हो रहा है उसका डिटेल शो करना चाहिए, या तो आपका जो है पे स्लिप। अब इसके साथ साथ आप लोगों को अगर आपके पास ये दोनों डॉक्यूमेंट नहीं है तो यहाँ आपको पीडीएफ में अपने Credit Card का जो स्टेटमेंट लेटेस्ट है उसे आपको अपलोड करना है पासवर्ड रिमूव करके। फिर इसके बाद आपको अपने Credit Card का फ्रंट का आगे का एक पिक्चर आपको अपलोड कर देना एकदम क्लियर। तो जैसे अपलोड करोगे तो बैंक इस बिहाफ पे आपका रिव्यू करेगा और आपका जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगा। काफ़ी लोग बोलते हैं कि मैं करता हूँ मेरा नहीं होता है, तो अगर आप ऐसा करते हो तो आपका जो कार्ड है वो कम से ना कम थ्री, तीन से लेके एक साल जो है ओल्ड होना चाहिए। आपका तीन मंथ से लेके एक साल तक आपका ओल्ड होना जरूरी है।
साथ ही साथ आपके कार्ड की लिमिट भी होना चाहिए, ऐसा नहीं कि पूरी लिमिट आपने खर्च कर दिया तो इस बिहाफ पे आपका नहीं होगा। एक काम करें, हंड्रेड परसेंट आपको आईटीआर और इनकम प्रूफ जैसे कि पे स्लिप, सैलरी स्लिप के जगह एक काम कर जाएगा। अगर ये भी नहीं है तो आप बैंक का स्टेटमेंट अपलोड करना, जिस अकाउंट में आपका पैसा आता हो एक बग एक फिक्स अमाउंट, ऐसा नहीं कि दो रुपये आया, सौ रुपये आया, पचास रुपये आया, ऐसा नहीं है। अगर एक फिक्स अमाउंट अगर आ रहा है तो आप अप्लाई करके एक कार्ड को ले सकते हो। अगर नहीं आ रहा है तो आप नहीं ले सकते हो, क्योंकि अगर आपसे इनकम प्रूफ की डिमांड की जा रही है तो इनकम प्रूफ के स्थान पे आपको कुछ ना कुछ देना पड़ेगा। तो यही एक तरीका है। तो अपना प्रोफाइल हिस्ट्री, अपना सिविल इतना अच्छा बना लो कि बैंक आपको विदाउट किसी प्रोफाइल हिस्ट्री का कार्ड आपको दे सके। वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।